नमस्कार नफारे टाइपस ऑन्नाइन में आपका स्वागत है इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ हाजिर हूँ मैं प्रयांक चाशा निखिट पटवारे को लेकर पार्टिदार अनामत अंदोलन समीती यानि पास और कॉंग्रेस के बीच गतिरोध शनिवार को भी जारी रहा पार्टिदार नेता अपने लिए 9 सीटों की मांग कर रहे हैं जबकि कॉंग्रेस सिर्फ 4 सीट देने को तयार है पास से जुड़े एक शेश सूत्र के मताबिक उन्होंने कॉंग्रेस के सामने 9 सीटों सिर्फ हैं पास ने एक खासकर एंदाबाद, उत्तरी गुजरात और सौराश्ट्र में पार्टिदारों के प्रभाव वाली सीटों की मांग की है लेकिन कॉंग्रेस पास को सिर्फ 4 टिकट से जादा देने को तयार नहीं है खबरों के मताबिक भार्टिक पटिर की कथिट सेक्स टेप के विवाद के बाद कॉंग्रेस पास को सिर्फ 4 टिकट ही देना चाहती है भारत की सुंदरियों ने दुनिया में एक बार फिर अपनी खूबसूर्थी का लोहा मनवा लिया है चीन के सनाया में आयोजित की गई मिस वर्ड प्रत्योगिता में भारत की मिस एडिया मानुशी चिलर को मिस वर्ड 2017 होशित किया गया आपको बता दे कि प्रयांका चोपडा के मिस वर्ड बनने के बाद 17 सालों में पहली बार किसी भारती सुंदरियों ने यह किताब जीता है इस प्रत्योगिता में दुनिया भर की 118 सुंदरियों ने हिस्सा लिया था जिसमें मानुशी ने सभी को पीछे चोड़ते हुए मिस वर्ड का किताब जीता मिस वर्ड मानुशी हर्याना की सोनीपत की रहने वाली है पाकिस्तान में ट्विटर पर भारत की एक बेटी की तस्वीर के साथ छेड़ खानी की नापाक कोशिशों को जोरदार जटका लगा है लड़की की शिकायक पर पाकिस्तान डिफेंस नामकार्ड वेरिफाइड ट्विटर हैंडल सस्पेंड कर दिया गया है दरसल इस पाकिस्तानी ट्विटर हैंडल ने कवलप्रीत कौर नाम की भारती स्टूरेट की एक फोटोशॉप तस्वीर का इस्तिमाल करके भारत की छवी को धूमिल करने की कोशिश की थी इस पूरे मामले की शुरुवात कवलप्रीत कौर के ट्विटर हैंडल पर मौजूद एक तस्वीर से हुई कवलप्रीत ने भारत में मौम लिंचिंग की घटाव पर जून 2017 में चले कैमपेंग नौर्ट इन माई नेम में हिस्सा लिया था दिल्य विश्विद्याले की स्टूडेंट एक्टिवस ने अपने ट्विटर हैंडल से हाथों में प्लेकाड लिये हुए अपनी एक तस्वीर पोस्ट की थी पाकिस्तानी टुटर हेंडर ने जो तस्वीर पोस्ट की उसमें कवलप्रीत के हाथों का प्लेकार्ड और उसका संदेश ही बदल डाला कवलप्रीत के हाथों में जो प्लेकार्ड दिखाया गया उसमें भारत की बुराई की गई कवलप्रीत को जैसे ही इस पात की जानकारी हुई और हो ने इस मामले को ट्विटर पर उठाया जिसके बाद पाकिस्तान डिफेंस नाम के पेज को ट्विटर ने सस्पेंट कर दिया कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी को गुजरात पिधान सभा चुनावों से पहले ही कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने सोंबार कॉंग्रेस फरकिंग कमीटी की बैठर बुलाई है अध्यक्षपत के लिए राहूल के अकेले उमीदवार रहने की भी संभावना है। पार्टी रिताओ का कहना है कि वैसे अध्यक्षपत के चुनाव के कारिकरम की मनजूरी के लिए CWC की अपचारिक पैठर बुलाने की जरूरत नहीं है लेकिन सोनिया गांधी ने पार्टी की निर्ने करने वाली सरवच्च संस्था की मनजूरी लेने का फैसला किया है। ताकि किसी भी समुदाई की भावनाव को ठेस ना पहुंचे। मुख्यमंत्री ने पात्र में लिखा है कि इस संबन्द में सेंसर पोड को भी फिल्म प्रमानित करने से पहले इसके सभी संभावित नतीजों पर विचार करना चाहिए। राजे ने कहा है कि प्रसित इतिहास कारों, फिल्मी हस्तियों और पीडित समुदाई के सदस्यों की एक समीती कठित की जाए जो इस फिल्म और इसकी स्क्रिप्ट पर विस्तार से विचार विमर्ष करें। अब तक के लिए इतना ही देश-दुनिया की बड़ी खबरों के लिए जुड़े रही है ना भारा टाइमस ऑनलाइन के साथ।